Indian Army Agnipath scheme की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो गई है। जो अग्निपथ स्कीम इंडियन आर्मी की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और जो ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। फर्स्ट जुलाई 2022 से लेके 30 जुलाई 2022 तक आप अपनी online registration Indian army Agnipath scheme की कर सकते हो। कुछ ए की नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज हो गई है, कुछ ए की अभी भी नोटिफिकेशन नहीं आई है। जिन ए की नोटिफिकेशन आई है तो आप उनमें अप्लाई कर सकते हो। मैं आज की वीडियो में आपको step by step full process दिखाने वाला हूं कि आप अपना इंडियन आर्मी अग्निवीर का जो ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कैसे करोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपको ओपन करना होगा अपने मोबाइल फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सर्च करना होगा join Indian army dot N I C dot in. ये सर्च करने के बाद यहाँ आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे। तो साइट पे आने के बाद आपको मैं एक रियली नोटिफिकेशन दिखाता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस विशाखापट्टनम आया है। इसका जो डेट है वो फर्स्ट जुलाई 2022 से लेके 30 जुलाई 2022 तक ओपन रहेगा इसकी रजिस्ट्रेशन। इसमें जो है अग्निवीर टेक्निकल, अग्निवीर जीडी और अग्निवीर क्लर्क और स्टोर कीपर और ट्रेड्समैन की जो ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। तो बात की जाए जीडी की तो आपको जीडी में क्लास टेंथ पास होना चाहिए विद 45 मार्क्स और आपको स्टैचू नहीं होना चाहिए। और बात की जाए क्लर्क की तो उसमें आपको क्वालिफिकेशन जो है वो ट्वेल्थ होनी चाहिए। पास पास आउट आपका जो है आर्ट्स या कॉमर्स या मेडिकल जो भी हो, लेकिन आपकी जो परसेंटेज है वो 60 परसेंट रिक्वायर है और आपके हर एक सब्जेक्ट में 50 परसेंट नीड होंगे क्लर्क के लिए। और बात की जाए टेक्निकल की तो टेक्निकल में आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के साथ पास होने चाहिए। इसमें आपको परसेंटेज जो रिक्वायर्ड है वो 50 है और हर एक सब्जेक्ट में आपको 40 परसेंट होने चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए ट्रेड्समैन की तो ट्रेड्समैन में आपको आप पास आउट होने चाहिए विद डी ग्रेड के साथ, तो आप ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको दिखाते हैं कि आप अपना जो ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कैसे करोगे।
ज्वाइन इंडियन आर्मी की official website पे आने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। साइड पे आपको शो हो रहा है J C O R apply login, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर साइड पे आप देख सकते हो जेसीओआर एनरोलमेंट के साइड पे अग्निपथ ऑप्शन आ रहा है। तो अग्निपथ ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट करनी होगी। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अगर आपके पास आधार नंबर है या आपके पास यूआईडी एनरोलमेंट नंबर है तो आप यहाँ से डाल सकते हो। अगर नहीं है आपके पास तो आपको अगर आधार नंबर आपके पास है तो आपका जो नेम है वो आपके मार्कशीट के साथ मैच नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे यूआईडी एनरोलमेंट नंबर डाल के अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे कैंडिडेट नेम फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फादर्स नेम फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मदर्स नेम फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी होगी अपनी डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्टिव ईमेल एड्रेस फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्टिव मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। चाहे आप किसी भी एआरओ या जेडआरओ से बिलोंग करते हो या किसी भी स्टेट या यूटी से बिलोंग करते हो, आपका जो ऑनलाइन फॉर्म फिल करने का प्रोसेस जो है वो सेम रहने वाला है। तो आपको बिल्कुल अपनी जो स्टेट है वो सिलेक्ट करनी होगी, बाकी जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम रहने वाला है। अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो आपके ईमेल आईडी पे है एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने जो ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा वो फिल करना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। आप एट्थ पास आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, टेंथ है या ट्वेल्थ जो भी है आपको सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपीयरिंग और पासिड सेलेक्ट करना है तो आपको यहाँ पे पासिड सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको मैट्रिकुलेशन सेलेक्ट कर देना। आपने सीबीएसई से मैट्रिक किया है, आईसीएसई ओपन स्कूल से या अदर या स्टेट बोर्ड से, तो मैं यहाँ पे स्टेट बोर्ड सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको अपनी स्टेट सेलेक्ट करनी है जहाँ से आपने टेंथ पास किया हो। उसके बाद आपको यहाँ पे tenth matriculation tenth certificate number fill करना होगा। उसके बाद अगर आप रीमास्टरिंग कैंडिडेट है तो आपको यस कर देना, अगर नहीं है तो आपको नो करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड रिक्वायरमेंट फिल करनी होगी।
उसके बाद आपको यहाँ से मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अनमैरिड सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको अपनी यहाँ पे हाइट सेलेक्ट करनी है, जो भी आपकी हाइट होगी तो आप वो सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी तहसील सेलेक्ट करनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा जो आप रखना चाहते हो। आपका जो पासवर्ड का मिनिमम कैरेक्टर्स होंगे वो एट कैरेक्टर्स होंगे। पासवर्ड डालने के बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन होने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको जैसे देख सकते हो यहाँ पे Agniveer general duty all arms का ऑप्शन आ गया है, तो आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। इसकी जो एज है साढ़े सतारह से लेके तेईस तक रहने वाली है। आपको क्लास टेंथ में कम से कम फोर्टी फाइव मार्क्स जो है वो मिनिमम रहेंगे और ईच सब्जेक्ट जो है थर्टी थ्री परसेंट। उसके बाद आप यहाँ से अग्निवीर टेक्निकल के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, अग्निवीर क्लर्क और अग्निवीर ट्रेड्समैन। जो भी आपका ट्रेड होगा तो आपको उसी ट्रेड के आगे यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे कि मुझे जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई करना है तो आप मुझे यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। सारे डिटेल्स आने के बाद आपको यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है, जो भी आपका होगा, बुद्धिज्म, क्रिश्चियन, हिंदू, इस्लाम, जो भी होगा आपका रिलीजन, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। क्लास सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फोटो सेलेक्ट करना है। आपका जो फोटो साइज है वो पाँच के बी से बीस के बी तक रहने वाला। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर सेलेक्ट कर देनी है और आपका जो सिग्नेचर साइज है वो पाँच के बी से दस के बी रहने वाला। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे हाउस नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको विलेज अपना फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी टाउन फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्लॉक लोकलिटी फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड और यहाँ पे पुलिस स्टेशन और पोस्ट ऑफिस और टेलीग्राम ऑफिस। उसके बाद अगर आपका करस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे same as a permanent address पे क्लिक टिक करना होगा।
सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। उसके बाद अगर आपके पास कोई ड्राइविंग लाइसेंस है तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको फिर से नीचे आ जाना है, फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको अपना यूनिवर्सिटी बोर्ड सेलेक्ट करना है, ईयर ऑफ पासिंग, उसके बाद रोल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपका जो रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपने आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, जो भी आपका पहला सब्जेक्ट होगा। उसके बाद उसमें आपको ऑब्टेन मार्क्स आपने सेलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपने आउट ऑफ मार्क्स सेलेक्ट करने हैं, आपने हंड्रेड में कितने मार्क्स लिए हैं। तो उसके बाद दोनों चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड अ न्यू रो पे क्लिक करना है। ऐड अ न्यू रो पे क्लिक करने के बाद आपका जो पहला रिकॉर्ड है वो सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से अपना दूसरा सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने जो सारे सब्जेक्ट है वो वन बाय वन आपको सिलेक्ट कर देने हैं। वन बाय वन सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने सारे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको दिखाएगा your current application Agniveer general duty for all arms. तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो पूरा शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स चेक करनी है। डिटेल चेक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा are you sure to submit application, तो आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको दिखाएगा एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली, तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपके जब एडमिट कार्ड जनरेट होंगे तो आपको यहाँ पे फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म भरने में तो आप मुझे कमेंट कर देना और आपका जो रिप्लाई है वो हंड्रेड परसेंट दिया जाएगा। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.